बिस्मिलाहिर रुख्मान रुरहीम, असलाम उलेकूं, माई यूट्यूब फैमिली, आप लोगों के इंस्टाग्रेम पे सबसे जादा मेसेज़ेज या आते हैं कि आप हमें कोई असान सा राइटिंग का काम देदें जिसमें जादा मेहनत ना लगे और असानी से हम काम कर सके उसली मैसेज़ेज मुझे यही मिलते हैं, तो आज मैं आप लोगों के लिए सिंपल सा हैंड राइटिंग का काम लेकर आई हूँ, पैन की मदद से आपको रेजिस्टर पर राइट करना होगा, राइट करने के बाद आप उसकी पिक्चर खेज़ेंगे और आप सब्मिट कर सकते हैं, कौन सा प्लैटफॉर्म है, किस तरह आपने काम करना है, किस तरह साइन अप करना है, सारी चीज़े मैं आपको डीटेल में समझाओंगी, आपने काम को अच्छी तरह से समझना है, आप अच्छी तरह काम को समझेंगे, तो आसाली से काम कर सकेंगे, वीडियो अग सबसे पहले हम गूगल पर आजेंगे और यहां पर आप टाइप करेंगे OLX तो यह वाली वेबसाइट आपके सामने आजेगी जिस पर लिखा होगा OLX पाकिस्तान यह वाली वेबसाइट आपने open कर लेनी है आज तक OLX पर आपने हमेशा सिर्फ buy and sell का काम सुना होगा लेकिन यहां आज हम कोई buy and sell का का काम नहीं करने वाले हम यहां पर आज writing का का काम करेंगे OLX की authenticity तो हर कोई जानता है यहां पर आप उपर देख सकते हैं 10 million plus installs हैं इसके मतलब 10 million से ज़्यादा लोगों ने इसको install किया हुआ है इसको use कर रहे हैं buy and sell का का काम कर रहे हैं यहां आपने भी इसे use किया होगा मैं खुद भी कई बार इसे use कर चुकी हूँ यहां पर आज हमने करना है writing का काम अब यहां पर हम search बार पर आ जाते हैं और search बार पर आज हम लिखेंगे writing आप यहां पर जैसी writing type करेंगे देखें आपके पास option आगया writing jobs का आपने writing jobs को open कर लेना है यहां पर आप देख सकते हैं धाई हजार लोग writing का का काम कर रहे हैं OLX पर बैट कर OLX पर writing का का काम करके दे रहे हैं और पैसे कमा रहे हैं अब जिस तरह से यह लोग पैसे कमा रहे हैं इस तरह से आपने भी पैसे कमाने हैं यहां पर सारे लोग writing assignment का काम करके दे रहे हैं यह वली हम open कर लेते हैं यह मरदान से हैं यह भी writing का काम करके दे रही है 2000-3000 weekly salary उठा रही है और writing का काम करके दे रही है क्या सिर्फ assignment write करके दे रही है और 2000-3000 रुपे हफ़ते के ले रही है अब आपने यहाँ पर काम किस तरह से करना है वो मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर हम back कर लेते हैं और यहाँ आप देखे आपके पास option आ रहा है cell का आपने cell पर click करना है अब यहाँ पर आपके पास चार options आ जाएंगे कि continue with google, continue with facebook, continue with email, continue with phone आप अगर चाहें तो google के थ्रू अपना account बना ले facebook के थ्रू बना ले या फिर email के थ्रू बना ले या फिर phone number के थ्रू बना ले मैं यहाँ पर continue with email कर रही हूँ अब आपने यहाँ पर अपनी email ID एंटर करनी है और फिर next पर click कर देना है अब आपने यहाँ पर password एंटर करना है फिर login पर click कर देना है इसके बाद इस तरह का interface आपके पास आजएगा यहाँ पर आपने cell पर click करना है cell पर click करने के बाद आप नीचे आजेंगे यहाँ पर आपके पास jobs का option आ रहा है आप jobs पर आजेंगे आप देखिए उपर fourth number पर आपके पास content writing का option आ रहा है यहाँ पर भी content writing का काम किया ज़्यादा है इसलिए यहाँ पर categories में content writing का option मौझूद है आपने content writing पर click करना है उसके बाद इस तरह से आपके पास add posting का option आएगा सबसे पहले आपने यहाँ पर अपनी writing की image add करनी है अब image download करने के लिए आप google use कर सकते हैं आप google पर आ सकते हैं मैंने यहाँ google पर search किया handwriting pics तो आप देख सकते हैं आपके कितनी अच्छी handwriting की pics आ गई हैं अब यहाँ पर आप अपनी बर्दी से कोई सी भी image download कर लीजे 5-6 images at least आप यहाँ से download कर लीजे उर्दू की भी करना चाहें तो उर्दू की भी download कर लीजे download करने के लिए simply आप image के उपर tap करके रखेंगे आपके पास download image का option आजाएगा आप इस पर click करेंगे यह image आपके फोन में download हो जाएगी इस तरह से आपने 5-6 images यहाँ से download कर लेनी है उसके बाद आप वापस आजाएंगे वैलेक्स की तरफ आप add image पर click करेंगे आपके सामने आपकी gallery का option आएगा आप pick from gallery पर click करेंगे यहाँ आपके सामने आपके gallery की downloaded images आजाएंगी आपने यहाँ से अपनी images आड़ कर लेनी है यह image हमारी यहाँ पर add हो गई मैंने जस्ट एक ही image आड़ किया लेकिन आप at least 5-6 images जरूर आड़ कीजेगा उसके बाद हम नीचे आजाते हैं यहाँ पर हमरे पस option आ रहा है hiring as a company, hiring as an individual या third party आपने hiring as an individual पर click करना है इसके बाद आपने company name देना है company name में आप freelancer लिग दीजिए क्योंकि हम यहाँ पर as a freelancer ही काम कर रहे हैं हम यहाँ पर freelancer लिख देते हैं फिर उसके बाद type of ad का option है type of ad में job wanted और job offer हम यहाँ job wanted पर click करेंगे फिर आपके पास option आ रहा है salary from salary 2 का आपने यहाँ पर अपनी salary range बतानी है जितनी आप salary range कम रखेंगे उतने जादर आपके पास orders आएंगे जल्दी जल्दी orders complete करके देते रहिए और अपनी earning करते रहिए ना कि आप salary range इतनी high रख लें कि आपके पास order ना आएं और order देने के लिए लोग 1000 दफ़र सोचें क्योंकि जब भी यहाँ पर clients आते हैं तो वो search करते हैं कि किसकी salary range कम है तो जिनकी salary range कम होती है जो कम offer पर काम कर रहे होते हैं ज्यादतर उनहीं को order दिये जाते हैं इसलिए आपने salary range कम रखनी है हम यहाँ पर from में 200 लिख देते हैं तू में हम 800 लिख देते हैं यानि हम 200 से 800 रुपे के अंदर अंदर काम करके देंगे उसके बाद आपके पास option है weekly है या early है हम hourly पर click करेंगे हम एक गंटे के साफ से salary लेंगे एक गंटे में काम करके submit करेंगे पैसे लेंगे और काम खतम जब आपके पास assignment बड़ा हो यानि 10-12 pages का हो assignment तो आप उसको 2 hours या 3 hours पर कर लीजे और फिर उसे साफ से अपनी salary range रखिए ये चीज़ आप अपने client क के साथ mutually coordinate करके adjust कर सकते हैं जितनी अच्छी आपकी dealing होगी उतने जादा आपके पास orders आएंगे उसके बाद आपके पास option आ रहा है position type का full time, part time, contract, temporary हम इसको part time कर देते हैं तो इसके बाद option है choose location आप इस पर click करेंगे आपके सामने सारी locations आजेंगे आप अपनी location यहां से set कर दीजे, next option है add title, आपने writing से related कोई पी अच्छा सा title add करना है, मैं यहाँ पर expert writer लिख रही हूँ, इसके बाद नीचे आपने अपनी writing job से related description लिखनी है, मैंने यहाँ पर already आप लगों के लिए description लिख कर रखी है, आप अगर चाहें तो यही same description लिख सकते हैं, वीडियो को pause कर कि आप यह पूरी description type कर सकते हैं, इसके बाद आप नीचे next पर click कर देंगे, अब आपके पास your name का option आएगा, यहाँ पर आपने name type कर लेना है, उसके बाद आपके पास option आ रहा है show my number in ads, boys अपना number show कर सकते हैं, लेकिन लड़कियों के लिए suitable नहीं होता कि वो अपना number show करें तो आप लोग यहाँ पर इसको click करेंगे, तो यह disable हो जागा, अब आपका number show नहीं होगा, इसके बाद नीचे आपके पास option आ रहा है post now का, आप post now पर click कर देंगे, अब यहाँ पर आपके पास option आ रहा है कि आप plans buy कर लीजे, पैसे दे कर तो हमने कोई plan buy नहीं करना, नीच skip का option आ रहा है, आप skip पर click कर देंगे, अब यह आप से कह रहे हैं कि आपने यहाँ पर कोई plan buy नहीं किया है, लेहाजा आप जितने भी order complete करेंगे, उसका 1% आप OLX को देंगे, आप नीचे I agree पर click कर देंगे, इस तरह से यह service आपके पास post हो जाएगी, अब आप एक महीने तक यह service दे सकते हैं, एक महीने के बाद यह inactive हो जाएगा, तो आपने दुबारा से method से अपनी service पोस्ट कर देनी है, इस तरह आप unlimited time तक यहाँ पर earning कर सकते हैं, यह देखिए, यह हमारा ad यहाँ पर post हो गया है, इस तरह से हमारा ad show हो रहा है, यहाँ पर जैसे जैसे views आने hiring as individual, company name freelancer आ गया, salary हमने जो बताई थी, वो salary यहाँ पर आ गई, अब यह सारी चीज़े तो हो गई, अब बात आती है कि आपने काम को submit कैसे करना है, जब आप पूरा assignment ready कर लेंगे, तो आपके आप scanner की मदद से उसको scan करके अपने client को दे देंगे, दूसरा option आपके पस यह ह order आ रहा है, तो आप उसको यह भी offer कर सकते हैं, कि भई आप फ़ला जगह पर आकर अपना assignment लेकर चले जाओ, और मुझे अपनी मेरी payment दे दो, यह सबसे best option होगा, क्योंकि एक हाथ दो, एक हाथ लो वाला काम होगा, कोई scam के जंजटी ने, लेकिन इन case अगर दूसरे शहर का आपके पस order है, तो आपने directly order submit नहीं करना है, आप पहले उससे कहेंगे, कि जनाब मैंने आपका assignment complete कर लिया, आप मुझे advance payment कर दो, तो मैं आपको आपका assignment send कर दूँगा, इन case अगर वो राजी नहीं होते, तो आपने सबसे पहले उनको एक video बना कर देनी है, अपने assignment की, watermark वाली video आप अपने client को show करेंगे, कि देखिए मैंने आपका काम complete कर दिया है, आप मुझे half payment कर दीजे, मैं आपको half काम send कर दूँगा, पर full payment करेंगे, बाकी का सारा काम भी send हो जाएगा, इस तरह से आपने काम करना है, आपके साथ कोई scam नहीं हो, आप safely काम कर सकेंगे, अब देन ग्रों योर्सल अलाभाफिज